नमस्ते दोस्तों, मेरे किचन की दुनिया Desi Flavours by Arushi में आपका स्वागत है। आज मैं बिहार की फेमस मच्छी करी होती है वही बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने रुई मछली लिया है। बिहार में क्या होता है, रोहू आपको मिल जाएगा, ये ज़्यादा मात्रा में वहाँ पे मिलता है, तो इसीलिए मैं रोहू मछली की रेसिपी बनाने जा रही हूँ। तो रेसिपी ध्यान से देखिएगा और रेसिपी देखने से पहले प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके लिए हमें क्या करना है, हमको मछली को धो के साफ करके उसमें नमक और हल्दी मिला के साइड में रख देने हैं। उसके बाद से चलिए मसाले तैयार कर लेते हैं। मसालों में सबसे पहले हमें लेना है काला वाला सरसों, साथ में पीला वाला सरसों, काला और पीला दोनों सरसों यूज करें। साथ में यहाँ पे सूखी मिर्च, मिर्च की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रहे क्योंकि बिहार की जो रेसिपी है वो चटक मटक बनती है, तो इसलिए मिर्च थोड़ा ज़्यादा और साथ में लहसुन, इनको पीस के हमें क्या करना है, साइड में रख देना है। अब चलिए हम फिश को फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए तेल को बहुत ज़्यादा गर्म कर लीजिए, उसके बाद से एक एक करके मछली इसमें डाल दीजिए। तो जिस तरीके से हम मछली फ्राई करते हैं सेम उसी प्रोसेस से इसको फ्राई करना है। बिहार में भी इसी तरीके से फ्राई किया जाता है। एक साइड हो जाने के बाद से दूसरी साइड भी फ्राई कर लेंगे। एक चीज़ याद रखिएगा कि बिहार की कोई रेसिपी होती है वो चटकदार होती है, तो इसलिए बिहार की किसी भी रेसिपी में जो मिर्च का जो क्वांटिटी होता है ना वो थोड़ा ज़्यादा होता है। इसलिए मैंने, आपने देखा है कि मैंने मसालों में मिर्च थोड़ा ज़्यादा ली है। ये देखिए मछली हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसको हम क्या करेंगे, निकाल के साइड में रख देंगे और फ़ोरन के लिए यूज करेंगे सिर्फ काली वाली सरसों। जी हाँ, फ़ोरन में सिर्फ और सिर्फ काली वाली सरसों का यूज करें। सरसों जब चटकने लगेगा तो हमें क्या करना है, पीसे हुए मसालों को इसके अंदर डाल देना है। मसालों को डालने के बाद से हम इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे, पकाते रहेंगे। साथ में हम क्या करेंगे, दो टमाटर, बारीक कटा हुआ टमाटर हमें इसके अंदर डाल देना है, जिसको मैंने पहले से ही काट के रखा है। तो यहाँ पे मैंने टमाटर भी डाल दिया है। साथ में हमें हल्दी और नमक, नमक भी स्वाद अनुसार ले लेना है और हल्दी भी ज़रा सा ले लेना है। तो यहाँ पे मैंने हल्दी और नमक दोनों ले लिया है। हल्दी और नमक डालने के बाद से हम तीन से चार मिनट तक मसालों को फ्राई करें। सरसों के मसाले ज़्यादा नहीं पकाए जाते हैं, नहीं तो ये कड़वा लगने लगता है। तो ये देखिए हमारे चार मिनट पूरे हो चुके हैं। हमें चलिए इस तरीके से और मसालों के साथ टमाटर को मिला लेना है। अब ग्रेवी के लिए इसमें हम पानी डालेंगे। ये देखिए मसाले एकदम से पक चुके हैं, उनसे तेल भी निकलने लगा है। तो चलिए अब हम इसके ग्रेवी के लिए इसमें हम पानी का यूज करेंगे। ग्रेवी आपको अपने अनुसार ले लेना है, ज़्यादा पतला चाहिए तो ज़्यादा पानी लीजिए, नहीं चाहिए तो थोड़ा कम पानी लीजिए। उसके बाद से इसको हम क्या करेंगे, ढक देंगे। ढकने से पहले हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता डाल देंगे। धनिया का पत्ता यूज ज़रूर करें, इससे टेस्ट और बढ़ जाता है। यहाँ पे धनिया का पत्ता डाल देने के बाद से हम क्या करेंगे, इसको ढक देंगे। ढक देने के बाद से इसको थोड़ी देर बाद खोल के देखेंगे, जब इसमें अच्छे से उबाल आ चुका रहेगा तब इसमें हम क्या करेंगे, फ़िश को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने मछली भी डाल दिया है। तो बिहार की चटक मटक मछली की रेसिपी बन के रेडी हो चुकी है। मछली डालने के बाद इसको थोड़ा सा हम और खौलाएंगे ताकि ये जो ग्रेवी जो है फ़िश के अंदर अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। इसके लिए हमें एक मिनट के लिए इसको ढक के छोड़ देना है। एक मिनट बाद जस्ट खोल के देख लेंगे, इसमें जब उबाल आने लगे रहेगा, ये देखिए उबाल आ चुका है, इसका मतलब हमारी मछली बन के रेडी हो चुकी है।
तो ये रही डिलीशियस गर्मा गर्म टेस्टी बिहार की मच्छी करी। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। Bye bye, take care.